आपने शायद 440 वोल्ट्स लिखी गई निशानी देखी होगी। इस 440 वोल्ट्स का क्या मतलब होता है? इलेक्ट्रिकल बल्ब के कागज़ पर भी वही चीज़ लिखी होती है। जब आप दुकान के लिए बल्ब खरीदते हैं, तब आपको बल्ब की वोल्टेज और वॉट लिखना होता है। क्या आपने कभी उन कारणों के बारे में सोचा जो सभी इलेक्ट्रिक उपकरणों के लिए आवश्यक हैं? इलेक्ट्रिक बल्ब पर छपी 220 वोल्ट और 100 वोल्ट जैसी इकाई दर्शाती है और ये बल्ब 220 वोल्ट के अधिकतम पोटेंशियल रेजिस्टेंस वाले सॉकेट में चमकेगा और ये एक सेकंड में अधिकतम 100 जूल ऊर्जा इस्तेमाल करेगा। इन इकाइयों की सहायता से आप इलेक्ट्रिकल बिल की हाथ से गणना कर सकते हैं। आइए एक क्रिया करके पता लगाएँ कि यदि 40 वॉट की निशानी वाले फैन को 30 घंटों के लिए इस्तेमाल किया जाए तो कितनी इलेक्ट्रिकल ऊर्जा की खपत होगी। फैन की इलेक्ट्रिकल पावर की रेटिंग 40 वॉट्स है। अब इलेक्ट्रिकल ऊर्जा की गणना करने के लिए हमें वॉट को किलोवाट में रूपांतरित करना होगा। इसके लिए हम पावर की रेटिंग को 1000 से विभाजित करेंगे। अब पंखे के चलने की समयावधि 30 घंटे है। जैसा कि हम जानते हैं कि इलेक्ट्रिकल ऊर्जा पावर और समय का गुणनफल है, इसलिए ये 1.2 किलो वाट आवर है, जो कि 1.2 यूनिट के समतुल्य है।